अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आफ्ताब आलम। हमारा एक सिलसिला चल रहा था history, Pakistan studies and geography से मुतल्लिक। ये एक इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है पाकिस्तान की तकरीबन तमाम ही पब्लिक एंड प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर BBA and BS programmes में। लेक्चर नंबर फोर एंड फाइव चल रहा था, टॉपिक था factors leading to Muslim separation, यानी बर सग़ीर पाक हिंद में मुसलमानों की अलहदगी के असबाब, वो अवामिल जिनकी बिना पर मुसलमानान हिंद ने, मुसलमानान बर सग़ीर ने एक अलहदा वतन हासिल करने के लिए कोशिशें की, सोचने पर मजबूर हुए और आखिरकार वो वतन जो था पाकिस्तान की सूरत में हासिल कर लिया। इसका तारुफ हम देख चुके थे, लिंगुअल फैक्टर्स हमने पढ़े, रिलीजियस फैक्टर्स हमने पढ़े। Now the third one is socio cultural factors, यानी मुआशरती और सकाफती अवामिल, वो अवामिल जिनकी बिना पर मुसलमानान बर सग़ीर ये सोचने पर मजबूर हुए कि वो हिंदुओं के साथ बर सग़ीर में इकट्ठे नहीं रह सकते। खिलाफत मूवमेंट के दिन थे, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद अपने उरूज पर था, दोनों शाना बशाना तुर्की में खिलाफत को बचाने के लिए कोशिशें कर रहे थे और बर सग़ीर में अंग्रेज पर दबाव डाल रहे थे कि तुर्की में जो मुसलमानों की एक नुमाइंदा हुकूमत है उसको ख़त्म ना किया जाए। करीब था कि बहुत सारे मुतालबात मुसलमानों के और जो हिंदुओं के साथ मिलकर ये मूवमेंट चलाई जा रही थी, खिलाफत मूवमेंट, मान लिए जाते, लेकिन अचानक ऐसा हुआ कि हिंदू और हिंदू लीडरान जो थे इस खिलाफत मूवमेंट से अचानक अलहदा हो गए। एक गैप पैदा हुआ, एक खला पैदा हुआ, जिसकी वजह से खिलाफत मूवमेंट कमज़ोर पड़ गई। हिंदू मुस्लिम जो फसादात थे वो शुरू हो गए। इन सब के पीछे दो मूवमेंट्स बताई जाती हैं, अव्वल शुद्धि, दूसरी संगठन मूवमेंट। दोनों को अलग अलग देख लेते हैं। आर्य समाज 1875 में स्वामी दयानंद की जानिब से शुरू की गई, जो कि एक खालिस्तान समाजी तहरीक थी जो मुआशरे में ज़ात पात के निज़ाम के ख़िलाफ़ थी, तफरीक के ख़िलाफ़ थी और पिसे हुए तबकों को ऊपर लाने के लिए थी। इसी स्वामी दयानंद और इनके दोस्तों की जानिब से ऐसे वक्त में जबकि खिलाफत मूवमेंट चल रही थी और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद देखने में आ रहा था, हिंदुओं की जानिब से शुद्धि मूवमेंट का आगाज़ किया गया।
जो अब खालिस्तान समाजी और सकाफती तहरीक नहीं रही थी, बल्कि इसका जो मकसद था, इसके पीछे जो मकासद थे, अब वो सियासी और मजहबी शामिल हो चुके थे। यानी शुद्धि मूवमेंट जो थी वो एक ऐसी तहरीक थी जो मुसलमानों के पिसे हुए गरीब और गैर तालीम याफ्ता तबकात को हिंदुइज्म में दाखिल करने के लिए बनाई गई थी। यानी अनएजुकेटेड, पुअर एंड सप्रेस्ड जो मुस्लिम्स थे, जो मुस्लिम एक मैस था, एक बड़े पैमाने पर मुसलमानों की जो आबादी थी, उसको ये बाय प्रीचिंग या लालच देकर या बाय फोर्स जो था हिंदुइज्म में दाखिल करते थे। या इस मूवमेंट का मकसद यही था कि हिंदुइज्म में इन लोगों को दाखिल किया जाए। अगर हिंदुओं से पूछा जाए तो वो ये कहते थे कि जो लोग क्रिश्चियन हो गए या मुसलमान हो गए और ये उन लोगों को वापस लेकर आ रहे हैं। तो ये एक मूवमेंट थी। दूसरी जो मूवमेंट थी वो संगठन मूवमेंट थी, जो तकरीबन 1923 के इसके आसपास शुरू की गई, और वो शुद्धि थी वो 1920 में तकरीबन शुरू की गई थी। तो संगठन मूवमेंट जो थी ये एक मिलिटेंट ग्रुप था, ये बाकायदा प्रोग्राम्ड एक मूवमेंट थी जिसमें हिंदू नौजवानों को अस्करी तरबियत दी जाती थी, उनको लड़ाई झगड़े के लिए तैयार किया जाता था और ट्रेन किया जाता था कि कभी भी लड़ाई का मौका आए या कोई इस तरह का इशू खड़ा होता है तो ये लोग लड़ने के लिए, मरने के लिए, कटने के लिए तैयार रहें या दूसरों को मारने के लिए तैयार रहें। ये एक बाकायदा इनकी एक मिलिटेंट एक तंजीम थी। ये दो तहरीकें जो थी हिंदुओं की जानिब से शुरू की गई और ये Socio-Cultural Factors जो थे, हम इस इनकी वजूहात से, इनकी बिना पर मुसलमान सोचने पर मजबूर हुए कि नहीं, कि वो अब इस बर्रे सगीर में हिंदुओं के साथ नहीं रह सकते। बाकी और बहुत सारे लिसानी जो थे वो भी हम पढ़ चुके, मजहबी जो थे और जी वो कुछ कारोबार इकॉनमी से रिलेटेड जो इश्यूज हैं वो उनका जी वो सूद का निज़ाम है और इस्लाम के अंदर सूद का निज़ाम नहीं है, और बाकी बहुत सारे इस तरह के और मुआशरती इश्यूज भी हैं, लेकिन मेन जो चीज़ें थी वो मुसलमानों को सोचने पे जिन चीज़ों ने मजबूर किया ये चीज़ें थी। नेक्स्ट हमारा टॉपिक होगा इसके बाद, इसी इसी को हम जारी रखेंगे, इसमें हम पॉलिटिकल फैक्टर्स पढ़ेंगे। पॉलिटिकल फैक्टर्स पढ़ने के बाद ये चैप्टर हमारा तकरीबन कवर हो जाएगा और कंप्लीट हो जाएगा। अब इस factors leading to Muslim separation के अंदर Socio-Cultural Factors के अंदर अगर कोई सवाल हो तो काइंडली कमेंट्स कीजिएगा, इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि आपके सवालों का जवाब दे सकूं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।